हेलो डियर फ्रेंड्स, तो आप सबका स्वागत है एक और नई और फंटास्टिक वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे कौन-कौन से विद्यार्थी हैं जिनको राजस्थान सरकार की तरफ से फ्री में लैपटॉप मिलेगा। अगर आप राजस्थान बोर्ड क्लास एट्थ, टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और आप इंतज़ार कर रहे हैं लैपटॉप का, तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लैपटॉप के रिगार्डिंग जितने भी डाउट है उन सभी डाउट्स को क्लियर करने वाला हूं कि कितने परसेंटेज पर आपको लैपटॉप मिलेगा, लैपटॉप मिलेगा या नहीं मिलेगा, मिलेगा तो कब मिलेगा, क्या प्रोसेस रहेगी। तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर भास्कर एक्सक्लूसिव की तरफ से बड़ी खबर निकल कर आई है कि बोर्ड के टॉपर्स को लैपटॉप देने की है योजना। तो आपको पता चल चुका है कि जो बोर्ड के टॉपर है उनको लैपटॉप देने की योजना है। मैं आपको पूरी न्यूज़ पढ़ के सुनाऊंगा। 2018 के बाद नहीं मिले पैंसठ हज़ार टॉपर्स को लैपटॉप, अठारह हज़ार स्टूडेंट्स ग्रेजुएट हो गए। तो आप देख सकते हो कि 2018 के बाद पैंसठ हज़ार जो टॉपर्स थे उनको लैपटॉप नहीं मिले हैं और पैंसठ हज़ार में से जो अठारह हज़ार स्टूडेंट थे वो ग्रेजुएट हो गए हैं, मतलब उनकी पढ़ाई भी होने में आ चुकी है। तो मैं आपको पूरी न्यूज़ बिल्कुल बारीकी से पढ़कर सुनाता हूँ। तो कोरोना के बाद अब शिक्षण व्यवस्था वापस पटरी पर लौट गई है। बारहवीं से दसवीं बोर्ड परीक्षा के परिणाम भी आपको पता है कि आ चुके हैं, लेकिन मेधावी विद्यार्थियों के लिए शुरू की गई लैपटॉप योजना पिछले दो सालों से ठप है। तो कोरोना के चलते शिक्षा सत्र 2018-19 के बाद बोर्ड परीक्षाओं के बाद प्रदेश में अब तक पैंसठ हज़ार मेधावी स्टूडेंट्स को लैपटॉप का वितरण नहीं हो पाया। मतलब वर्ष 2018-19 के बाद लैपटॉप का वितरण है वो बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। इसमें इस साल बोर्ड परीक्षा में टॉपर रहने वाले स्टूडेंट भी शामिल है। पिछले दो शिक्षा सत्रों में दसवीं बारहवीं बोर्ड परीक्षा में टॉप करने वाले अभ्यर्थियों को लैपटॉप कब मिलेंगे, इसको लेकर भी कोई स्पष्ट जानकारी सामने नहीं आई है। सबसे बड़ी खबर है, यूट्यूब पर सारी फेक वीडियोज आ रही है कि इन बच्चों को लैपटॉप मिलेगा, ऐसे मिलेगा, सब गलत न्यूज़ है। अभी तक सरकार की तरफ से कोई भी स्पष्ट जानकारी सामने नहीं आई है लैपटॉप को लेकर। शिक्षा सत्र 2019-20 और 2020-21 में बारहवीं बोर्ड में अच्छे अंक लाने वाले अनेक स्टूडेंट सब कॉलेजों में भी पहुंच चुके हैं, लेकिन उन्हें अभी तक लैपटॉप नहीं मिला है। हालांकि शिक्षा विभाग ने यह साफ कर दिया है कि पिछले दो सत्रों के आठवीं बोर्ड के विद्यार्थियों को लैपटॉप नहीं दिए जाएंगे। ध्यान से सुन लो मेरी बात को, पिछले दो साल से जो टॉपर्स है आठवीं कक्षा के उनको लैपटॉप नहीं दिए जाएंगे। पिछले महीने ही इस संबंध में शिक्षा विभाग ने आदेश जारी किए थे, लेकिन दसवीं बारहवीं बोर्ड के स्टूडेंट्स को लैपटॉप कब मिलेंगे इसको लेकर कोई भी जानकारी नहीं है। तो मैं आपको बताता हूं कि योजना क्या है लैपटॉप को लेकर।
तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि सरकारी स्कूलों के समस्त वर्गों के मेधावी स्टूडेंट्स जिन्होंने पाँचवीं, आठवीं, दसवीं, बारहवीं कक्षा की बोर्ड परीक्षाओं में पिचहत्तर प्रतिशत या इससे अधिक अंक अर्जित किए हैं, उन्हें वरीयता के आधार पर लैपटॉप का वितरण किया जाता है। वर्ष 2018 में सत्ताईस हज़ार नौ सौ स्टूडेंट्स को लैपटॉप दिए गए थे। वर्ष 2019 और 2020 की बोर्ड परीक्षा में उत्तीर्ण प्रतिभाशाली स्टूडेंट्स को लैपटॉप नहीं मिले हैं। तो जो पिचहत्तर प्रतिशत तो ऊपर प्रतिशत आते हैं उनको लैपटॉप मिलते हैं, लेकिन दो वर्षों तक अभी तक किसी भी विद्यार्थियों को लैपटॉप नहीं मिले हैं। अभी क्या हो रहा है, सरकार के निर्देशों का इंतजार किया जा रहा है कि सरकार कब निर्देश करेगी। लैपटॉप वितरण को लेकर राज्य सरकार से जो दिशा निर्देश मिलेंगे उसी के मुताबिक ही आगामी कार्यवाही करेंगे। तो ये बिल्कुल स्पष्ट मैं आपको बता देता हूँ कि अभी तक सरकार ने दो सालों से लैपटॉप का वितरण नहीं किया है। 2018 के बाद आपको लैपटॉप नहीं मिले हैं और इस साल लैपटॉप मिलेंगे या नहीं मिलेंगे और कैसे लैपटॉप मिलेंगे, ये सारी चीज़ें अभी तक क्लियर नहीं हो पाई है। जैसे ही कोई सरकार अपडेट करती है तो हम आपको सबसे पहले इस चैनल पर बताएंगे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दे और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही पास में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें।